ब्रेके बाद आपका स्वागत है आगरा के कुंडॉल में जनसभाग को संबोधित करते हुए रक्षा मंतरी राजनास सिंग ने कहा कि विकास की पहली शर्थ होती है कानून विवस्था बहतर हो मुख्यमंतरी हो गया दितनाथ ने कानून विवस्था को बहतर बनाकर उतर प्रदेश में विकास का मार्ग प्रशस्थ कर दिया है बीते पाच वर्षों में तेजी से विकास हुआ है केंद्र और राज की सरकार ने मिलकल हर वर्ग का विकास किया है किसान को समरित और युवा मौक को रोजगार दिया है राजनाज सिंग ने यहां बीजेपी प्रत्याशी बेवी रानी मौरी का प्रचार किया और क्या कुछ कहा राजनाज सिंग ने आपको दिखाते हैं इस खास रिपोर्ट में आगरा में बेबी रानी मौड के समर्थन में पहुंचे राजनाज सिंग ने कहा कि सपा के शाचनकाल को सबने देखा है सपा के शाचन में किस तरह गुंडे माफिया के होसले बुलंद रहते थे अब हालात पूरी तरह बदल गए हैं उन्होंने कहा कि जब होगा कानून का शाचन तभी विकास करेगा योगासन आज प्रदेश में विकास योगासन कर रहा है 84 योगासन होते हैं प्रदेश में विकास 83 योगासन कर रहा है एक योगासन सपा और विपक्ष के लिए छोड़ दिया गया है वो है शीर्शासन उन्होंने कहा कि प्रदेश में चोड़ी-चोड़ी सलकों का निर्माल कराया गया सभा में आई लोगों से पूचा कि आपको पहले की अप्रिक्षा सलकों के हालात बेतर दिखाईते रहे हैं या नहीं बाजपा के शाचनकाल में तेजी से विकास कारे हुआ है उन्होंने कहा कि मुझे जानकारी मिली है कि आगरा में पानी की समस्या है सरकार ने एक द्योजना शुरू की है हर घर में नल और नल में जल अब कोई घर नहीं बचेगा जहां नला हो ना सिंगी हमारे नेता हैं और अभी चुनाब चल रहा है तो जो नाव में वो राड़ी को संफोधन करने आए थे और उसकि जू आ रहन करकियान मोर्डी जी ने और होगी जी उनकी जारकारी दी और किस तरह हम इस चुनाव को जीता हैं एक कारकरताओं को नहीं संभूदर्मी किया और उनको एक जोस्ती तरीके केसे आप अन्यवाद ग्यापित करना चाहती है। मैं जन्ता का अपनी कारकरताओं का बहुत-बहुत थन्यवाद करना चाहती है। कि बड़े वो दो-तीन घंटे पहले से ही आये थे और बड़े धहरे से बैठे रहे उनका बहुत-बहुत धन्यवाद, उनका आवाद्यक करती हूं कि वो यही धहरे और यही परिश्रम जो दस तारीक को करें हैं और अपना एक एक को तर्वाद है। रच्चामंत्री ने कहा कि आपने 2014 में भाजपा के नित्वत्र में केंद्र सरकार बनाई है, नरेन्र मोदी प्रधानमंत्री बने, 2014 से पहले दुनिया में धालना थी कि भारत कमजोर है, आज ये धालना बदल चुकी है। आते हुए राजनाद ने कहा कि क्या आपने कभी कल्पना की थी कि कोई प्रधानमंत्री सोचाले की बात करेगा, हमने ये किया, आज घर घर सोचाले बने हैं, पहले गरीब बीमारी से दम दोड़ देता था, आज आयुशमान भारत योजना के तहत गरीब को पांच लाग र प्राप्त हुए आगरा के लिए भी स्टिक्रोफ हो गया है, यहां भी काम प्रारं होगा, कोई घर ऐसा नहीं बचेगा, जहां पर इकि नल की सुभिदाना हो जाए और रहे जल ना प्रांगत हो, अब घर की माताओं बहरों को पानी लाने के लिए कुवं पर नहीं आना हमारी सरकार ने लागू की है उत्तरफरीश का नहां तक सवाल है मैंनों भायों पहले सारे प्रजेश भी पांच, शे, साथ मेडिकल कॉलेजिट है आच मेडिकल कॉलेजिट है पांच वर्चों के अंदर हम लोगों ने अईती हालाथ पैदा कर दिये जनसभा के अंद में ग्रामीर विधानसभा से बिजेपी पित्याशी बेवी रानी मौरे के पक्ष में जनता से बोर देने की अपील की और कहा कि आप क्या सोचते हो कि उत्तराखंड की राजपाल आपके बीच में चुनावर रही है क्या वो एक विधायकी रहेंगी नहीं आप खुछ जानते हो उन्हें कितनी जिम्मेदारी दी जाएगी सब्सक्राइब कोई बोट कर रहे हैं और दूसरा कोई भी उमिदगार तक्योंने लेगे बीजेपी के आने से बहुत सारे फायते हुए है समाजी प्रदार हुआ है और दंगे फसाद होते थे वो कंतोल हुए है और बहुत सारी जो दनाय है वह लौगश ही है विकास हुआ गाव या काफी इस तरह से बीन पीजेपी को शोपोट करके दे रहे है सारे लोग बोक्ते रहे हैं तो प्रति आसा दे दो एसए बिवी बिभानी यह ज्वाए है बिवीदानी महरी जाय northern शो ओ पीजेपी बीजेवी को वोट कर रहे हैं और यहां से हमारी प्रत्प्याश है बेवीरानी मौर को वोट जणना चालते हैं? बाई वो यहां की बेयर रही है पहले और उन्होंने यहां पर बड़े अच्छे काम किये हैं और इमंदारी में और करतवी निष्ठा में उनका बड़ा नाम जनता वे बीरानी मौड के समर्थन में दिख रही है देखना ये होगा कि इस समर्थन से वो कितने अंतर से जीत तर्च करती है Election Desk, Knews India